बात से मैंने लाग रहा है कि राजनीति थारी प्रायोरिटी सेकंड प्रायोरिटी फर्स्ट की प्रायोरिटी बता रही कि सूरजगढ़ ने जो है वो शिक्षा के क्षेत्र में आगे ले जानो।
मेरी तो राजनीति प्रायोरिटी ही को नहीं था, सही बताऊं तो।
बिहार के पीछे जहाँ थे कि बड़ो कारण मान रहा होगा, जहाँ कि शीशराम जी ओला एक बड़ा नेता, वो एक कारण है, फिर जहाँ जनता तक तारी पहुंच हो कौन सी बाई के पीछे बड़ी वजह ही।
देखिए, वो तो बहुत ही इनिशियली मेरा पॉलिटिक्स था, मैं नहीं पहुंची थी ये भी पता है। और बहुत बड़ा कद्दावर एक नेता जो पचास साल से स्थापित है, उनको शिकस्त देना भी थोड़ा बहुत बहुत डिफिकल्ट काम था। 2005 में मैं आ, मैंने जो जिला परिषद का चुनाव लड़ा वो खेतड़ी से लड़ा। आपको लगेगा कि मैं खेतड़ी क्यों चली गई थी, वहाँ से लड़ा और वहाँ से मैं साढ़े ग्यारह हज़ार वोट जिला परिषद में राजस्थान में सर्वाधिक वोटों से आ, मैं जीती।
थाने को लगा कि jhunjhunu के अंदर जो है वो शिक्षा के अंदर काम कम होयो है और बाई अमन वजह लग रही है कि सीकर जो को है वो एक शिक्षा का नगरी को बन गया, वो एक एजुकेशन हब वो बन गया है।
नहीं, आप सीकर में कोचिंग संस्थान खुली हुई है, कोचिंग संस्थानों को आप शिक्षा का हब नहीं कह सकते। स्कूलें रिजल्ट क्या देती है वो शिक्षा का हब होता है। हमारे jhunjhunu के लोग बहुत जुझारू हैं, काम करने वाले लोग हैं, ईमानदार लोग हैं। सेना में सबसे ज़्यादा jhunjhunu के लोग, शहीद सबसे ज़्यादा jhunjhunu के लोग, नौकरी पेशा में jhunjhunu के लोग, व्यापार में jhunjhunu के लोग, तो कीर्तिमान स्थापित करते आए हैं हम तो। और
अच्छा, इसी मैंने बताओ कि जहाँ मान लो कि अगर पार्टी थाने टिकट नहीं दे है दो हज़ार तेईस के चुनाव में तो के संतोष जी अलावा जगह कहीं पे निर्दलीय खड़ा होंगे।
बेटो काम तो करे कोनी दो पीसा को और लोन लियो है सात लाख को। के करे रही तारी ब्याह?
पूरी वेब सीरीज देखने के लिए डाउनलोड करें स्टेज ऐप।
राम राम जी, नमस्कार। मेरा नाम अरुण, थे देख रहे हो Jhalko Jhunjhunu. Jhalko Jhunjhunu बता बहुत बहुत स्वागत है। Jhalko की झलक है सबसे अलग। कैमरामैन उमेश के साथ आज आप पहुंचा jhunjhunu के सूरजगढ़ विधानसभा क्षेत्र में और राजस्थान की राजनीति के तहत आज आपने साथ में एक यहाँ का महिला नेताजी ही जगह को जो वो एक पहचान जी की बिल्कुल एक दबंग नेता के रूप में रही, साथ में एक रिकॉर्ड तोड़ नेताजी के रूप में भी रही है। बे जगह बे jhunjhunu से बहुत की बुहाना से प्रथम महिला प्रधान भी रहा, के बाद में सूरजगढ़ से पहला महिला विधायक भी बना और भी के बाद में बता दूं कि 2014 के अंदर jhunjhunu से प्रथम महिला सांसद भी बना और रिकॉर्ड तोड़ जगह बना जीत दर्ज करी, यानी कि शुरुआत से ही जो वो रिकॉर्ड तोड़नो जो अपन को बिल्कुल पेशो आपा खैस कि बिल्कुल अपन को पहली पसंद आ रही है कि रिकॉर्ड हमेशा भी तोड़े ही थे समझ गया होगा। मैं बात कर रहा हूँ संतोष जी अहलावत की। बातचीत बात आपा करांगा कि क्या बाकी राजनीति के अंदर शुरुआत हुई है, शिक्षा से भी वे काफ़ी जुड़े हैं और सूरजगढ़ में बात करा कि शिक्षा को हब बनाने के पीछे बहुत बड़ा योगदान जो बन को है, सारी बातचीत आप करांगा। वीडियो जो को शेयर जरूर कर देना और लास्ट तक देखना है। वीडियो का स्पॉन्सर ही स्टेज ऐप। राम राम जी।
राम राम जी।
देखो परिचय का तो थे बिल्कुल मोहताज को नहीं, थारो जो चेहरो है jhunjhunu को बच्चों बच्चों जाना है और एक से को थारो पर ठप्पो लाग रहे वो यो है कि रिकॉर्ड तोड़ नेताजी को ठप्पो जो है यो खड़े की शुरुआत खड़े से हुई।
देखिए, राजनीति में पहला चुनाव मैंने उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी फाइव, उन्नीस सौ पचानवे में जिला परिषद का चुनाव लड़ा और तब भी सही पूछें तो आ, मैं साढ़े तीन हज़ार वोटों से जीती थी।
अच्छा।
वो मेरा राजनीति का पहला कदम था। इससे पहले मैं स्कूल कॉलेजेस चलाती हूँ और उसके पीछे भी एक मोटो मेरा था, एक मकसद मेरा था, एक उद्देश्य मेरा था कि जय एरिया में मैं पैदा हुई हूँ वो एरिया में क्वालिटी एजुकेशन का प्रयास मैंने करना चाहिए।
बिल्कुल।
मैं राजस्थान विश्वविद्यालय की अर्थशास्त्र डिपार्टमेंट की टॉपर हूँ और मन में तो आईएएस बनने की, आईपीएस बनने की ही, मगर आ, मेरे पिताजी जो स्वतंत्रता सेनानी था उनको मन हो कि शिक्षा के क्षेत्र में मैं काम करूं, क्योंकि बिड़ला के सब कोई पढ़ा कौन सके, छोटो किसान, छोटो दुकानदार, रेड़ी वालों, क्योंकि फीस वहाँ बहुत ज़्यादा है, लगभग एक लाख रुपया उस समय थी।
बिल्कुल।
ये बात है नाइनटीन एटी नाइन की।
अच्छा।
तो मैं बहुत तब छोटी थी और एजुकेशन ख़त्म करके इधर आई थी, तो मैंने स्कूल शुरू किया था। मकसद आपको मैं बता चुकी हूँ। राजनीति में आने के पीछे भी राजनीति करना मेरा मकसद उस दिन भी नहीं था और मैं कोई बहुत लाइक राजनीतिज्ञों को करती थी ऐसा बात भी नहीं थी और मन में कोई ये सपना भी नहीं था। मन में सपना तो सिर्फ शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बहुत आगे जाने का था,
बिल्कुल।
जो मैंने इन सालों में पैंतीस साल में किया है। बहुत सारे बच्चे doctor, engineer, R S, I S, I P S, foreign में बहुत बड़े बड़े पैकेजेस ले रहे हैं आज टैगोर के पढ़ने वाले बच्चे, जो असल मेरा मकसद था। राजनीति में पहली बार त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू हुई और जिला परिषद मिनी सचिवालय के रूप में लोगों के सामने आया। तब लोगों ने मुझे कहा कि आपको इस क्षेत्र में काम करना चाहिए, सूरजगढ़ क्षेत्र में, क्योंकि सूरजगढ़ की मैं बेटी हूँ, यही मेरा ससुराल है, यही मेरा ननिहाल है और कर्म भूमि में भी मेरा सूरजगढ़ है।
जी।
मैं बहुत सारे परिवारों से डायरेक्टली इसलिए जुड़ी हुई हूँ कि कितने सारे बच्चे चालीस साल में मेरे से पढ़ के गए हैं। उन परिवारों को मैं अपना परिवार मानती हूँ, वो भी मुझे अपना मानते। तो लोगों के कहने से मैंने पहला चुनाव लड़ा था।
तो थारी बात से मैंने लाग रहा है कि राजनीति थारी प्रायोरिटी सेकंड प्रायोरिटी फर्स्ट की प्रायोरिटी बता रही कि सूरजगढ़ ने जो है शिक्षा के क्षेत्र में आगे ले जानो।
मेरी तो राजनीति प्रायोरिटी ही को नहीं था, सही बताऊँ तो।
अच्छा।
मेरे शिक्षा के क्षेत्र में काम करने को बहुत मन तो पहले आईएएस बनने का था, मैं आपको बता दूं, लेकिन फादर की विश को पूरा करने के लिए स्कूल शुरू किया था मैंने और वो भी थर्टी फाइव बच्चों से स्टार्ट किया था और आज आठ हज़ार बच्चे पढ़ते हैं।
जी।
तो राजनीति में आके मैंने फिर ये देखा कि जिला परिषद सदस्य के पास उतना करने को नहीं है, क्योंकि उसके पास कोई कोटा नहीं है, वो काम लोगों के करवा नहीं सकता। जिला परिषद अगर उसके खिलाफ की है तो छोटे मोटे कामों के लिए भी बहुत परेशानी उठानी पड़ती थी। और ये क्षेत्र सूरजगढ़ क्षेत्र बहुत पिछड़ा है। एक तो ये हरियाणा के बॉर्डर पे स्थित है, तो कल्चर हमारा थोड़ा हरियाणा से इधर ज़्यादा मिलता है, मिक्स है।
मिक्स हुआ था बिल्कुल।
और किसी, मैं नहीं कहूँगी किसी पर टिप्पणी नहीं करूँगी, लेकिन सड़कें टूटी हुई, बदहाल और डार्क जोन में था पूरा जिला उस समय। पीने के पानी की सबसे बुरी किल्लत अगर है तो वो बुहाना में है, सूरजगढ़ क्षेत्र में है। पीने का पानी नहीं है, सड़कें नहीं है, स्कूल्स में प्रॉपर अध्यापक नहीं है, व्यवस्थाएं नहीं है। ये बहुत सारा पिछड़ापन देख के मेरे मन में एक बात आई कि मेरे को कुछ इस क्षेत्र में भी करना चाहिए, लोगों के लिए भी करना चाहिए। मैं जो कर रही हूँ एजुकेशन में, उसके साथ साथ मुझे गांव की दुर्दशा जो मुझे दिखाई दी, सच पूछे बहुत तकलीफ हुई।
बिल्कुल बिल्कुल सही थे बात कर रहे हो, क्योंकि ज़िंदगी के अंदर तीन चीज़ की चीज़ मैंने बताया कि रोटी, कपड़ा और मकान। आप बात करा तो शिक्षा के क्षेत्र में तो काम करना पड़ेगा, लेकिन रोटी कपड़ा को भी जुगाड़ होना चाहिए, इसकी भी शायद की जरूरत जो है बहुत ज़्यादा है।
इसके बाद मैं 2000 में प्रधान बनी बुहाना की, पहली बार महिला प्रधान बनी और ये यहाँ से मैंने काम करना स्टार्ट किया और इतना काम किया मैंने वहाँ कि हर गांव बोलेगा आपको कि ये उस समय संतोष अहलावत प्रधान थी तब बना था।
जी। अड़े से रिकॉर्ड की शुरुआत हुई।
पानी की टंकियाँ बनाना, ट्यूबवेल्स बनाना, मकान जो जर्जर हालत में स्कूलों के थे, स्कूलों में पानी नहीं था, टॉयलेट्स नहीं थे, तो ये बेसिक चीज़ें हमने वहाँ से स्टार्ट की और बहुत काम किया। पाँच साल बहुत ही अच्छे वहाँ निकले और मैं बहुत संतुष्ट थी कि अगर काम करने का मानस लेके आदमी आता है तो वो politics is not also bad, काम करने की मंशा हो तो।
बिल्कुल।
तो मैंने उस समय काम किया और फिर 2004 में मुझे मेरी पार्टी ने लोकसभा का चुनाव लड़ा आदरणीय शीशराम जी ओला साहब के सामने,
अच्छा।
और तब साढ़े दस हज़ार वोट उस समय अगर आ जाते 2004 में तो मैं सांसद बन गई होती, लेकिन वो थोड़ी सफलता हमको नहीं मिली।
बिहार के पीछे जहाँ थे कि बड़ो कारण मान रहा होगा, जहाँ कि शीशराम जी ओला एक बड़ा नेता, वो एक कारण है, फिर जहाँ जनता तक तारी पहुंच हो कौन सी कि पूरे झुंझुनू के अंदर, सूरजगढ़ नहीं पूरे झुंझुनू के अंदर बाइक के पीछे बड़ी वजह ही।
देखिए, वो तो बहुत ही इनिशियली मेरा पॉलिटिक्स था, मैं नहीं पहुंची थी ये भी पता है। और बहुत बड़ा कद्दावर एक नेता जो पचास साल से स्थापित है, उनको शिकस्त देना भी थोड़ा बहुत बहुत डिफ़िकल्ट काम था। लेकिन आ, मैं भी राजनीति में नई थी, मुझे भी दाव पेच नहीं आते थे, मुझे भी चुनाव लड़ना नहीं आता था, तो ये कारण रहा था उस समय।
अच्छा, के बाद में बताओ कि जहाँ वापस दो हज़ार पाँच के अंदर थे जिला परिषद सदस्य बना हा और तेरह के अंदर थे पहला महिला विधायक बनाया सूरजगढ़ से, तो बी के अंदर भी थे रिकॉर्ड तोड़े हो, तो रिकॉर्ड तो आप बात करा कि लगातार था राजनीति के अंदर चलते ही रही है।
2005 में मैं आ, मैंने जो जिला परिषद का चुनाव लड़ा वो खेतड़ी से लड़ा।
अच्छा।
आपको लगेगा कि मैं खेतड़ी क्यों चली गई थी, वहाँ से लड़ा और वहाँ से मैं साढ़े ग्यारह हज़ार वोट जिला परिषद में राजस्थान में सर्वाधिक वोटों से आ, मैं जीती।
हाँ। अच्छा।
और
खेतड़ी जाना पीछे कारण मेरा जाए अभी भी समझ नहीं रहे हो।
नहीं, लोगों ने, लोग उस समय आए थे उस वार्ड के मेरे पास और उन्होंने कहा उधर से लड़ो, तो मुझे लगा था कि चलिए लोग आए हैं तो वहाँ भी जाना चाहिए, वहाँ के क्षेत्र को भी देखना चाहिए सूरजगढ़ से, क्योंकि 2004 में मैं चुनाव लड़ चुकी थी लोकसभा का।
नहीं नहीं जहाँ आप कई बार कई बार जहाँ आप देखा कि अपने सुमित्रा जी हाँ और विधायक काफ़ी बार भी बन झुंझुनू से, लेकिन जब वे मंडावा चल गया बड़े से तो एक बहुत बड़ो गलत फैसलो बन को वो मान्यो जाए, आज भी मान्यो जाए। तो थाने भी चीज़ को डर को नहीं हो कि अगर आप अपनी क्षेत्र छोड़ के जाऊँगा तो अपन भी, भी चीज़ को नुकसान उठाना पड़ सकता है।
एक्चुअली मैंने लोकसभा का चुनाव लड़ लिया था तो मुझे सारा क्षेत्र अपना सा लगता था और खेतड़ी ने मुझे उस समय भी बहुत वोट दिए थे, मैं वहाँ से जीती थी। तो खेतड़ी के लोगों का मेरे ऊपर अतिरिक्त स्नेह मुझे वहाँ लेके गया खींच के, और ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार से हम जीत गए। उसके बाद मैं विधानसभा का चुनाव लड़ी तेरह में, और मैंने तिरपन हज़ार से लगातार पांच बार जीते हुए विधायक को, Congress के विधायक को हरा दिया।
अच्छा, एक चीज़ मैंने बताओ कि जहाँ तेरह के अंदर थे सूरजगढ़ से विधायक बने, अभी के बाद में चौदह के अंदर लोकसभा को थे चुनाव लड़े हो, तो फैसलो थारो खुद को फैसलो हो या फिर पार्टी को फैसलो हो?
नहीं, मेरा फैसला कैसे चलता? <laughs> मतलब पार्टी ने मुझे लड़ाया था और टिकट पार्टी देती है, फैसले पार्टी के होते हैं। मैं तो भाजपा की कार्यकर्ता हूँ, जैसा आदेश मुझे ऊपर से मिलता है मैं वही काम करती हूँ। तो पार्टी ने मुझे लोकसभा लड़ाया, मैंने लोकसभा लड़ लिया।
अच्छा, एक चीज़ मैंने बताओ कि जब थे बता रहे हो कि थारो फैसलो वो कौन है, पार्टी को फैसलो हो कि थे लोकसभा को चुनाव लड़ो और पार्टी थे बिल्कुल बिल्कुल खरा बन की उम्मीद पर उतरा थे और सांसद भी थे झुंझुनू से बनया। भी के बाद में 2019 के अंदर जो कोई पार्टी थाने टिकट कौन दिया सूरजगढ़ के सूरजगढ़ से विधायक की, तो यह थाने को लगे कि एक दोगलो सो व्यवहार से पूरा।
नहीं नहीं, पार्टी के अपने फैसले होते हैं, उनको चैलेंज करने वाली मैं कौन होती हूँ। आला कमान ने जो समझा वो किया और इसमें कोई बुरी बात नहीं है। टिकट देखो हमेशा किसी एक बंदे को नहीं मिलती, मुझे भी किसी की कटके मिली थी तो मेरी कट, वो कोई बात नहीं है। मैं as a member of Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party की निष्ठावान कार्यकर्ता की तरह समस्त फैसलों को सर आंखों पे रखती हूँ। पार्टी मुझे जो भी आदेश देगी वो मैं करूँगी, क्योंकि मैं सदैव भारतीय जनता पार्टी की बॉन्ड कार्यकर्ता हूँ।
देखिए मैंने बताओ कि जहाँ अभी 2023 के अंदर भी चुनाव आ रहे हैं तो बीस से जहाँ बार मैं सूरजगढ़ से संतोष जी अहलावत ने देख सका या फिर लोकसभा के लिए तैयारी कर रहे हैं संतोष जी?
मैं विधानसभा सूरजगढ़ से टिकट पार्टी से मांगूंगी, क्योंकि मेरा गृह क्षेत्र है, मैं यहाँ से विधायक रही हूँ, मेरी राजनीति यहाँ से शुरू हुई है और टिकट मांगना हर कार्यकर्ता का राइट है।
अच्छा।
मैं टिकट मांगूंगी, फिर पार्टी जो मुझे आदेश देगी उस पर मैं काम करूँगी।
एक छोटी सी थाने में हिंट थाने मैं भी दे दूं कि जिस हिसाब से गुजरात के अंदर चुनाव हुआ है और गुजरात का चुनाव आप एक Bjp को एक नयो प्लान देखियो कि जगह पुराना जगह नेता ही बन की टिकट काट की नया नेता जगह पे टिकट दी गई है, तो थाने के लगा है कि टिकट मांगूंगा थारी बात बिल्कुल सही है, लेकिन मिलने का चांस थाने कितना लागे है कि पुराना जगह पे एक बार नया चेहरा जगह वापस Bjp सामने ले रही है?
मैं मैं पूरी तरह से ये सब चीज़ पार्टी पे छोड़ती हूँ, ये उनका फैसला है, ये उनका डिसीजन है।
अच्छा, इसी मैंने बताओ कि जहाँ मान लो कि अगर पार्टी थाने टिकट नहीं दे है 2023 को चुनाव में तो के संतोष जी अहलावत कहीं पे निर्दलीय खड़ा होंगे?
नहीं, मैं निर्दलीय पार्टी के खिलाफ पहले कभी नहीं रही, आगे कभी नहीं रहूँगी। मैं पॉलिटिक्स कर रही हूँ तब तक मैं आदरणीय नरेंद्र जी मोदी के नेतृत्व में भाजपा की कार्यकर्ता बन के ही करूँगी। मैं पार्टी के खिलाफत पहले भी नहीं की, आगे भी नहीं करूँगी, ना मैं निर्दलीय कभी चुनाव लड़ूंगी।
अच्छा, इसी मैंने बताओ कि जहाँ थे सूरजगढ़ थारो कार्य क्षेत्र है के अंदर शिक्षा के अंदर काफ़ी अच्छे थे काम करियो है, लेकिन 2014 के अंदर बात करा कि थे जी हिसाब से लोकसभा सदस्य बने हा और 5 साल थे झुंझुनू का सांसद रहा, तो थाने को लगा कि झुंझुनू के अंदर जो है वो शिक्षा के अंदर काम कम होयो है और बाई अमन वजह लग रही कि सीकर जो को है वो एक शिक्षा का नगरी को बन गया, वो एक एजुकेशन हब वो बन गया है, लेकिन झुंझुनू कड़े कड़े जो पीछे पिछड़ गो है कि लगा कि वो थाले कार्यकाल में ही पिछड़ गो है फिर अब शुरू हो ज़्यादा।
नहीं, आप सीकर में कोचिंग संस्थान खुली हुई है, कोचिंग संस्थानों को आप शिक्षा का हब नहीं कह सकते। स्कूलें रिजल्ट क्या देती हैं वो शिक्षा का हब होता है। आज भी झुंझुनू सीकर से अग्रणी है स्कूल्स के रिजल्ट्स की अगर बात करें आप तो, टॉपर्स की बात करें अगर आप तो, तो कोचिंग खोलना वो पहले कोटा में थी, अब वो इधर शिफ्ट हो गई, मैं भी कल को झुंझुनू में शिफ्ट हो जाए।
नहीं देखो, आज से क्या फायदा हो जाएगा, मान लो बड़ी बड़ी अगर कोई संस्थान खुला है तो इससे जाएंगे कि आसपास के लोगों जो है वो एक रोजगार को साधन भी मिला है, काफ़ी एक बड़ी संस्थान से जो है वो लगभग 1000 लोगों जो है रोजगार को साधन मिला है, तो इस चीज़ के अंदर भी फायदा हुआ है।
देखिए झुंझुनू के लोग, मैं आपको बता दूं, बहुत अलग कल्चर हमारी यहाँ पे है। हमारे झुंझुनू के लोग बहुत जुझारू हैं, काम करने वाले लोग हैं, ईमानदार लोग हैं। सेना में सबसे ज़्यादा झुंझुनू के लोग, शहीद सबसे ज़्यादा झुंझुनू के लोग, नौकरी पेशा में झुंझुनू के लोग, व्यापार में झुंझुनू के लोग, तो कीर्तिमान स्थापित करते आए हैं हम तो। और इनको जो जो कोचिंग संस्थान चल रही हैं, इनको कभी लगेगा कि यहाँ पोटेंशियल बहुत है, अभी तो हमारे बच्चे उधर जा रहे हैं, तो यहाँ स्टार्ट हो जाएंगी।
अच्छा, इसी में बताओ कि जहाँ थे झुंझुनू से सांसद भी रहा, पहला महिला सांसद थे रहा, तो थाने क्या लगे कि कौन सा कौन सा जगह का काम ही जगह थे अभी उपलब्धि थारी मान रहा हो कि ये जगह काम ही वे थारे कार्यकाल के अंदर करवाया गया होगा?
मैंने काम जो किए वो ऐसे काम किए जो आज़ादी से लेकर और 72 साल तक आज़ाद हिंदुस्तान की तस्वीर में झुंझुनू ज़िले में नेशनल हाईवेज नहीं थे, 7 नेशनल हाईवे बने, जो सीकर से लुहारू देख रहे हैं 4 लेन बनी, ट्रेन वापस चली जो 8 साल से बंद थी, सैनिक स्कूल बना झुंझुनू में, पासपोर्ट, पासपोर्ट कार्यालय खुला झुंझुनू में, रेल पे जो ओवर ब्रिज है वो मंजूर हुआ झुंझुनू में उस समय, और 132 एमडीआर बनी उस समय झुंझुनू में। ये आज़ाद होने के बाद देश पहली बार झुंझुनू के इतिहास में हुआ।
जो बहुत उत्कृष्ट कार्य जिनको आप कह सकते हैं।
और हमेशा से मैं देखा कि नेता जगह हुए ही बे बयानबाजी के अंदर बहुत ज़्यादा विश्वास रखें ताकि चर्चा का विषय में बना रही, न्यूज़पेपर में, मीडिया के अंदर जगह पे खूब छाया रही, लोग बात जानता रही। लेकिन भी बात भी की जगह थारी छवि है बिल्कुल भी क्या उलट है। कोई भी है कि कोई बयानबाजी थारी तरफ से आवा को कि कोई कोई न थे कुछ गलत कह रहा हो या फिर कोई के खिलाफ थे कुछ बोल रहे हो, तो ये सब चीज़ें थाने के लगे कि आजकल के नेताजी की पहचान होगी कि
आप देखते हो मंचों पर चढ़ के लोग अब्यूजिंग लैंग्वेज यूज़ करते हैं, गाली गलौज की भाषा यूज़ करते हैं, अपशब्द यूज़ करते हैं और किसी के लिए कुछ भी बोल के अपने आप को बहुत तीस मारखा समझते हैं। मैं उस कल्चर से आई ही नहीं हूँ, मुझे ऐसे संस्कार मिले ही नहीं हैं। मेरे खिलाफ के लोगों के खिलाफ भी मैं टिप्पणियाँ नहीं करती हूँ और मैं अनावश्यक बयानबाजी में विश्वास ही नहीं करती हूँ। मैं सोचती हूँ मेरा काम बोलेगा, मैं काम करूँगी, मैं काम में विश्वास करती हूँ। आपको कोई एक आदमी ऐसा नहीं मिलेगा पूरे झुंझुनू ज़िले में, एक कार्यकर्ता ऐसा नहीं मिलेगा। हो सकता है मेरा काम मुझसे पड़ा होगा, वो नहीं बना होगा, लेकिन मैंने किसी का भी बुरा नहीं किया, किसी का भी थाने तहसील की राजनीति में विश्वास नहीं किया, ट्रांसफर्स की लोगों को भगा दिया जो मेरे वोटर नहीं सही, यहाँ से ज़िले से बाहर निकाल दिया, इस तरह की राजनीति मैंने नहीं की। नेगेटिव थॉट मेरी नहीं है, नेगेटिव राजनीति मैंने नहीं की और नेगेटिव बयानबाजी मैंने नहीं की। santosh ahlawat उस आदमी की औलाद है या मैं ऐसा कैरेक्टर हूँ कि मैं तोड़ने नहीं जोड़ने के लिए आई हूँ। मैं सब लोगों को साथ करके, साथ लेकर चलने में विश्वास करती हूँ। मैं पढ़ी लिखी औरत हूँ, मैं कोई ऐसे तो हूँ नहीं कि मैं ऐसा राजनीति से कमा के खाती हूँ तो कल को मैं जाऊँगी कहाँ, मैं भूख मरूँगी। मेरे शिक्षण संस्थान है, मैं यहाँ भी काम करती हूँ, मैं सामाजिक स्तर पे भी काम करती हूँ, मैं समरसता को बनाए रखने के लिए भी काम करती हूँ और जब तक मैं हूँ तब तक आपको यकीनन मैं कह सकती हूँ, मैं झुंझुनू ज़िले के उस हर परिवार के साथ खड़ी हूँ। वोट देना नहीं देना की बात अलग है, जिनको मेरी ज़रूरत कभी पड़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल बात करना कि भी टाइम में जगह हो तो शिक्षा के अंदर अम्मे अम्मे डना कर रखी और शुरुआत जो कि आपकी ज़िंदगी की है एज ए टीचर अना करी और बाई वजह है कि बाता के अंदर जो वो एक संयम को रहे कि कोई भी गलत वर्ड जो वो भूल चूक से भी जो निकल नहीं जा। कि जिस हिसाब से थे कर रहे हो कि थे सूरजगढ़ विधानसभा से जो वो टिकट मांगोगा पार्टी से, अगर मान लो कि पार्टी की तरफ से योग हो जाएगी थाने सूरजगढ़ विधानसभा से जो वो चुनाव नहीं लड़ोगी थाने लोकसभा की सीट दी जाएगी, तो के santosh ahlawat जी सूरजगढ़ ने छोड़ के वापस झुंझुनू आऊँगा?
मैं सदैव पार्टी के आदेशों की पालना के लिए हमेशा खड़ी हूँ। जो पार्टी मुझे आदेश देगी, मेरी पार्टी मेरे लिए जो तय करेगी, मैं उसको फॉलो करूँ।
नहीं, पार्टी जो खाएगी वो तो फॉलो करेगा अलग, लेकिन अभी थारो एक बयान थे दियो कि मैं पार्टी से टिकट मांगूंगी विधानसभा को, तो क्यों ना थे लोकसभा को टिकट क्यों कर मांग रहा?
नहीं, वो मेरा कार्यक्षेत्र है, मेरी इच्छा है कि ये जो विधानसभा है इसमें बहुत सारे कामों की ज़रूरत है। यहाँ आप देखोगे तो सड़कों की दुर्गति आपको दिखाई देगी, गांव सड़कों से इवन जुड़े तक नहीं है और पानी पीने का यहाँ नहीं है। कुंभानहर लिफ्ट परियोजना जो मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था आज तक पूरा नहीं हो पाया है। इस विधानसभा में गंभीर संकट पीने के पानी का है। तो मैं यहाँ काम करना चाहती हूँ क्योंकि ये मेरा गृह क्षेत्र है, क्योंकि मैं यहाँ पैदा हुई हूँ, मेरा ससुराल है, मेरा कार्यक्षेत्र है, मेरी भूमि है ये। तो यहाँ के लोगों के लिए मेरी काम करने की इच्छा है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो संतोष जी अहलावत आपकी बात पर बिल्कुल अटल हैं कि विधानसभा से टिकट मांगे जाएगी, अंतिम फैसलो जो वो पार्टी को होगा, पार्टी जो फैसलो करेगी वो उनके लिए सर्वोपरि है। बिल्कुल जो वो कोई निर्दलीय जाना को और करे जाना को कोई सवाल ही उठा को नहीं है। थाने के लागे कि संतोष जी अहलावत के कार्यकाल में झुंझुनू के अंदर कितनों के काम हुए हो और ई बार बार चुनाव अफा बात करना कि सूरजगढ़ से लड़ना चाहिए या फिर झुंझुनू से लड़ना चाहिए। थारी की राय है माने कमेंट बॉक्स में जरूर दोगा, वीडियो जो वो लाइक शेयर जरूर कर देना है और Jhalko Jhunjhunu के साथ थारो प्यार यहीं बनाए रखो।